जी नमस्कार, एस्टो तक में आप सब का बहुत बहुत फाकत है, 30 जुलाई 2018, सोमवार का दिन है, आए जानते हैं, इससे हमें किस तरह की मदद मिल सकती है, मैं हूँ दीपकुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुप कि वो सब कुछ कैसे हो पाएगा जिसे आप दिल से करना चाहरे हैं, रिशब राशीवालों की कामकाज के प्रती लगन भी अच्छी है और आपकी मेहनत भी बनी हुई है, पर आप अपनी मेहनत के खिलाफ ही सवाल खड़े करते चले जा रहे हैं, इस समय अपने फैसलों में बहुत सारी विवहारिकता लानी होगी, ताके आप दिल के बजाए दिमाग से सोच जाएं, रिशब राशी वालों के लिए तकदीर की भूमी का आपके प्रती बहुत अच्छी बनी हुई है, फिर भी आप पैसे को लेकर कुछ ज्यादा ही सोच रहे हैं, पैसे स्रीड़े फैसलों को बहुत ध्यान पूरो करने की जरूरत पड़ेगी, करक राशी वालों के लिए बहुत कुछ एक साथ चलता चला जा रहा है आपके मन में, किसी भी चिंता को अपने मन में बढ़ा लेंगे, तो उसका असर जिंदगी की कई और चीजों पर आ जाएगा, और हर रिष्यक राशी वालों के लिए पैसे से जुड़ी परिशानिया उभर करा सकते हैं, पर उससे बड़ी समस्या यह है, कि जो भी कमिट्मेंट्स आपने की हैं, उन्हें भी निभाना ही पड़ेगा, इसलिए भी आपके मन पर बहुत सारा बोज है, तुला राशी वालों को क रामकाज के प्रती अपने प्रदर्शन को बढ़ाने की ज़रूत है, क्योंकि किसी भी बात को बिना पूरी तरह से समझे, आगे बढ़ने से कोई लाव होने वाला नहीं है, इसलिए अपने काम या कारोबार की परिस्तिती को बहुत ध्यान पूरों समझने की ज़रूत है, रिष्यक राशिवालों के लिए सुख भी है और सुकून भी है, और अपने काम को आगे बढ़ाने के बहुत सारे विचार भी है, इसी वज़े से आपका तनाव कुछ बढ़ा हुआ नजर आ रहा है, तो राशिवालों को लग रहा है कि आपको आपकी मेहनत का पूरा फल न नहीं जा रही है, और दूसरी और आपने लोगों के प्रती अपने मन में बहुत सारा असंतोष पैदा कर रखा है, एक चीज का दूसरी चीज पर असर पढ़ रहा है और वही ठीक नहीं है, पुम राशिवालों को बहुत सारी शांती और बहुत सारा धैरे बनाये रखने की जरूरत है, अगर अपना ही मन परिशान रहेगा, तो जिन्दगी की खुशिक आप लुट्व किस रूप से उठा पाएंगे, इस बात को समझने की सब्सक्राइब, बीन राशिवाले ही समझ ले कि किसी प्यार के रिष्टे में अपनी इच्छाओं को बढ़ा लेने से भी नुकसान हो जाता है, इसलिए हर चीज को विवारिक्ता से देखने की जरूर ही, लोगों की गलतिया निकालते चले जाने से कुछ हासिल होने वाला नहीं, ये था जी आप सब के लिए आज कर आशिवा, नमस्कार.